हेलो फ्रेंड्स, suma's kitchen में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए साउथ इंडियन फेमस साग गोंगूरा से दो तरीके का chutney रेसिपी लेके आई हूँ। साउथ इंडियन रेसिपी खट्टा साग से दो डिलीशियस chutney रेसिपी लेके आई हूँ। जिसको खट्टा तीखा पसंद है उन लोग को ये रेसिपी बहुत पसंद आएगा। ये चावल के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। ये तो बनाना बहुत ही इजी है। चलिए देखते हैं gongura chutney कैसे बनाना है। पहले हम रेड चिल्ली से chutney बनाएंगे। ये chutney आप बना के महीनों भर आप स्टोर कर सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा। ये एक ही तरह अचार की टाइप है। चलिए देखते हैं ये कैसे बनाना है। खट्टा साग को दो तीन बार अच्छे से धो के होल वाला बाउल में रख दीजिए। अगर आपको इस chutney को महीनों भर स्टोर करने के लिए साग के ऊपर पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए, अच्छे से फैन के नीचे सुखा दीजिए। कढ़ाई में टू थ्री टेबल स्पून तेल डाल के गरम कर लीजिए। तेल गरम होने के बाद पंद्रह बीस रेड चिल्ली डाल के फ्राई कर लीजिए। साग बहुत खट्टा होती है, इसलिए इसमें मिर्ची ज़्यादा लेना है। अगर आप मिर्ची कम खाते हो आप कम ले सकते हैं। देखिए इसी तरह मिर्ची को दो तीन मिनट भून के एक प्लेट में रख दीजिए। फिर उसी पैन में हमने धो के रखा था गोंगूरा, वो सब डाल के फ्राई कर लीजिए। गोंगूरा के अंदर पानी ख़त्म होके ड्राई होने तक फ्राई कर लीजिए। इसको स्टोर करने के लिए इसमें पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। अगर आप चाहे तो तेल ज़्यादा डाल के फ्राई कर सकते हैं। देखिए इसी तरह गोंगूरा को फ्राई करके रख दीजिए। दो लहसुन को बिना छिलका निकाल के एक प्लेट में रख दीजिए। बिना छिलका की लहसुन डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा रहता है। अगर आपको छिलका पसंद नहीं हो आप निकाल सकते हैं। गोंगूरा मिर्ची भी ठंडा हो गया। अब इसको पीस लेते हैं। मिक्सी जार में पहले रेड चिल्ली और स्वाद अनुसार नमक डाल के पीसना है। रेड चिल्ली पीसने के बाद इसमें फ्राई करके रखा था गोंगूरा, वो डाल के फिर पीसना है। इसको ज़्यादा पेस्ट नहीं बनाना है, दरदरा पीसना है। अब इसमें डेढ़ सारा लहसुन डाल के फिर एक राउंड चलाना है, क्योंकि इन सभी चीज़ों को ज़्यादा पेस्ट नहीं करना है, बस दरदरा पीस के रखना है। आप देख सकते हैं, देखिए इसी तरह पीस के रखना है। चलिए अब chutney के लिए तड़का लगाते हैं। Gongura chutney में तेल ज़्यादा पड़ता है। तेल अच्छे से गर्म होने दीजिए। गर्म होने के बाद इसमें वन टेबलस्पून सरसों, दो रेड चिल्ली, वन टेबलस्पून चना दाल, थोड़ा सा करी पत्ता डाल के फ्राई कर लीजिए। अब इन सभी चीज़ फ्राई होने के बाद स्टोव बंद कर लीजिए। स्टोव बंद करने के बाद जो हमने पीस के रखा था गोंगूरा पेस्ट, वो सब डाल के इसमें मिक्स करना है। इस chutney में बिल्कुल पानी नहीं डालना है। तेल में डालने के बाद ये बहुत अच्छा गीला हो जाती है, इसलिए इसमें थोड़ा तेल ज़्यादा पड़ता है और आपको चार पाँच महीनों तक ये ख़राब नहीं होगा। रेड चिल्ली से chutney तैयार हो गया। चलिए अब ग्रीन चिल्ली से chutney बनाते हैं। ये बनाना भी बहुत ही आसान है। चलिए फटाफट देखते हैं ये कैसे बनाना है। गोंगूरा को अच्छे से धो के एक बाउल में रख दीजिए।
अब इसमें छः सात ग्रीन चिल्ली, स्वाद अनुसार नमक और एक गिलास पानी डाल के इसको बॉईल कर लीजिए। इसमें आप जितना पानी डालो उतना पानी ख़त्म होने तक इसको बॉईल करना है, क्योंकि इसमें जो ग्रीन चिल्ली और गोंगूरा अच्छे से सॉफ्ट होना है। देखिए इस तरह बॉईल करना है। इसको थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए। थोड़ा ठंडा होने के बाद इसको मैश करना है। देखिए इस तरह गोंगूरा और मिर्ची को अच्छे से मैश करना है। अगर आपके पास ये नहीं तो आप दरदरा मिक्सी में भी पीस सकते हैं, लेकिन इस तरह करने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा रहता है। देखिए ये तैयार हो गया। चलिए अब इसके लिए तड़का लगाते हैं। कढ़ाई में फोर फाइव टेबल स्पून तेल गरम कर लीजिए। तेल गरम होने के बाद इसमें वन टेबल स्पून सरसों, वन टेबल स्पून जीरा, दो रेड चिल्ली, वन टेबल स्पून चना दाल, थोड़ा सा करी पत्ता और थोड़ा सा प्याज और थोड़ा सा लहसुन डाल के इसको अच्छा सा फ्राई कर लीजिए। प्याज लहसुन रेड कलर आने तक फ्राई कर लीजिए। देखिए प्याज लहसुन अच्छा सा फ्राई हो गया। अब इसमें गोंगूरा पेस्ट डाल के मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद स्टोव बंद कर लीजिए। चलिए अब सर्व करते हैं। ये दोनों chutney चावल के साथ खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। दो तरीके का south Indian famous gongura recipe आपने देखा था ना, आप भी एक बार ज़रूर बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा। और tasty easy south Indian recipes देखने के लिए जल्दी से जल्दी मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आपको मेरा रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए और आपका दोस्तों को भी शेयर कर लीजिए। धन्यवाद।